हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लंबाई में इनकी फिंगर्स नज़र आ रही हैं। खासतौर पर इनकी शनि फिंगर को अगर देखा जाए तो यह फिंगर बहुत ही अच्छी लेंथ में है। शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी हार्डवर्किंग नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति काफ़ी डिसिप्लिन्ड होते हैं जिनकी शनि फिंगर अच्छी लंबाई में हो और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी इंडेक्स फिंगर यानी बृहस्पति फिंगर और सूर्य फिंगर की बात करें तो यह जो है इनकी इंडेक्स फिंगर है और यह वाली फिंगर सूर्य की फिंगर कहलाती है। इन दोनों फिंगर्स की लेंथ यहाँ पर आपको लगभग एक समान नजर आएगी। दोनों ही फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, बिल्कुल स्ट्रेट हैं, जो यहाँ पर इंडिकेट करती हैं काफ़ी अच्छी क्रिएटिव नेचर को, क्योंकि सूर्य की जो फिंगर है यह नेटिव को क्रिएटिव बनाती है। काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ भी नेटिव के भीतर रहती हैं और सूर्य फिंगर की अच्छी लेंथ होने की वजह से नेटिव का एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल भी बन पाता है। और इसी तरह से अगर इंडेक्स फिंगर यानी बृहस्पति फिंगर अच्छी लंबाई में हो तो नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफ़ी अच्छी रहती हैं। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, जिनकी यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, अच्छी लंबाई में हो और थिकनेस में भी अच्छी नजर आए, तो ऐसे व्यक्ति दूसरों को रास्ता दिखाने वाले होते हैं। बात करते हैं इनकी मरकरी फिंगर की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो मरकरी फिंगर है थोड़ी सी लो सेट हो रही है। लंबाई में इस फिंगर में कोई भी कमी नहीं। आप देख सकते हैं यह जो फिंगर है बुध की फिंगर यानी मरकरी फिंगर कहलाती है और लेंथ में यह फिंगर बहुत ही अच्छी है, इस वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी बेहतर रहते हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ साथ नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन, और नेटिव की कैलकुलेशंस करने की जो काबिलियत है, ये चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हैं। ऐसे व्यक्ति एनालिसिस करने में काफ़ी स्ट्रांग होते हैं। किसी भी चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को अच्छे से चेक कर कर ही कोई काम शुरू करने की कोशिश करते हैं। इस तरह की परिस्थितियां, इस तरह की नेचर व्यक्ति की रहती है। यह फिंगर लंबाई में अच्छी है लेकिन थोड़ी सी लो सेट है। आपको बताना चाहूँगा कैसे। यहाँ पर आप देखेंगे अगर मैं लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बन रही है जिसमें आप देखेंगे इनकी बाकी की फिंगर्स काफ़ी ऊंचाई से शुरू हो रही हैं, जैसे सूर्य फिंगर है, जबकि इनकी बुध फिंगर काफ़ी नीचे से, बाकी फिंगर्स के कंपैरेटिवली यह फिंगर काफ़ी लो से शुरू हो रही है, जिसे हम लो सेट फिंगर कहते हैं। इस फिंगर का इस तरह से नीचे से शुरू होना नेटिव को थोड़ी शाई नेचर देता है। अगर हम बात करें फिंगर्स के ऊपर बनने वाली बारीक सीधी खड़ी रेखाओं की, आप देख सकते हैं बहुत ही बारीक काफ़ी सारी सीधी खड़ी रेखाएं इनकी सभी फिंगर्स पर आपको नजर आएंगी। कुछ ऐसी बारीक रेखाएं आप देख पाएंगे लगभग सभी फिंगर्स के लोअर फैलेंजेस के ऊपर। इस तरह की रेखाओं का होना काफ़ी पॉजिटिव होता है। ऐसे व्यक्ति मिलनसार स्वभाव के होते हैं। नॉर्मली इनकी फिंगर्स में कोई भी गैप्स नहीं है। आप यहाँ देखेंगे बिल्कुल आपस में सटी हुई फिंगर्स आपको नजर आएंगी। कुछ हल्का गैप यहाँ पर अपर फैलेंजेस में और यहाँ पर आपको नजर आएगा। इस तरह के गैप्स नेटिव को थोड़ा सा खर्चीला स्वभाव भी देते हैं। अगर सभी फिंगर्स आपस में सटी हुई हों तो नेटिव की मनी मैनेजमेंट काफ़ी बेहतर रहती है। तो यहाँ पर इनकी मनी मैनेजमेंट भी बेहतर रहेगी क्योंकि सभी फिंगर्स में गैप्स नहीं हैं, लेकिन कुछ हल्के गैप्स होने की वजह से थोड़ी इंडिपेंडेंट नेचर और टाइम टू टाइम थोड़ा खर्चीला स्वभाव भी इनका देखने को मिल सकता है। बात करते हैं इनकी, इनके माउंट्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो मरकरी का एरिया है, आप देखेंगे बेशक यह लो सेट है लेकिन इस माउंट के ऊपर काफ़ी अच्छी रेखाएं आपको नजर आएंगी। इस तरह की खड़ी रेखाएं जिन्हें हम मेडिकल स्टिग्माटा कहते हैं, ऐसी रेखाएं बुध पर्वत के ऊपर मौजूद हों तो ऐसे व्यक्ति दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति किसी न किसी तरह से दूसरों की मदद कर सकते हैं, जैसे अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह से दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की क्वालिटीज़ इनके भीतर रहती हैं। और यहाँ पर कुछ खड़ी रेखाएं होना, जैसे जो रेखाएं आपको नीचे से ऊपर की तरफ चलती नजर आएंगी, इन्हें हम मरकरी लाइंस कहते हैं। और इस तरह की लंबी मरकरी लाइंस अगर हाथ में मौजूद हों तो नेटिव का बिजनेस सेक्यूमेन बहुत ही बेहतर रहता है। ऐसे व्यक्ति अगर जॉब में जाते हैं तो वहाँ पर भी अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं, लेकिन अगर बिजनेस में जाते हैं तो काफ़ी अच्छी अर्निंग्स इनको देखने को मिलती हैं। ऐसे व्यक्ति जॉब के साथ साथ कोई साइड बिजनेस या ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे बहुत ही अच्छा मनी ट्रायंगल इनकी हथेली में बनता हुआ, क्योंकि जो तीन रेखाएं हमें चाहिए होती हैं मनी ट्रायंगल के लिए वो तीनों मौजूद हैं यहाँ पर। सबसे पहली रेखा यह नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई, जिसको हम कहते हैं फेट लाइन।
दूसरी रेखा यह वाली जिसको कहा जाता है माइंड की लाइन, और तीसरी रेखा यह जो इन दोनों रेखाओं को मिलाकर एक त्रिकोण का निर्माण कर रही है। इस तरह का ट्रायंगल जिन लोगों की हथेली पर होता है, ऐसे व्यक्ति धन संचय के मामले में यानी मनी एक्युमुलेशन के मामले में काफी लकी होते हैं। अपने जीवन में अपनी मेहनत से काफी अच्छा धन एक्युमुलेट कर पाने में कामयाब हो जाते हैं। बात करते हैं इनके सूर्य पर्वत की। अब यहाँ पर देखेंगे हाथ में सूर्य रेखा मौजूद है। बहुत ज्यादा लंबी सूर्य रेखा यहाँ पर नहीं है, क्योंकि यह जो सूर्य रेखा आपको इनकी हथेली पर इस एरिया से शुरू होती है लेकिन बीच में से कटती हुई नजर आएगी। एक लंबी सूर्य रेखा अगर किसी व्यक्ति के हाथ में हो तो व्यक्ति को छोटी एज से ही नेम एंड फेम मिलने लगता है। अगर कुछ इस तरह की कोई रेखा जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे मैंने ये ब्लू कलर में ड्रॉ की है, ऐसी रेखा अगर हाथ में हो तो व्यक्ति को छोटी एज से ही फेम मिलना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर यह रेखा हार्ट लाइन के ऊपर से नजर आए तो जैसे आप यहाँ पर देखेंगे कुछ इस तरह की, तो यह रेखा नेटिव को ओल्ड एज में अच्छा लाभ देती है। ओल्ड एज में ही ऐसा व्यक्ति कुछ अपना फेम और रिकॉग्निशन बना पाता है। शुरू में थोड़ी दिक्कतें रहती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस माउंट का दबना भी यश में कमी लाता है। अगर सूर्य माउंट दब रहा हो तो ऐसा नेटिव दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, बदले में कोई अप्रिसिएशन या रिवार्ड ऐसे व्यक्ति को नहीं मिल पाता। शनि की अगर बात की जाए तो शनि का जो एरिया है यहाँ पर फ्लैट है, ना ही यह माउंट बहुत ज़्यादा उभरा हुआ है और ना ही दबा हुआ, जिस वजह से जीवन में संघर्ष तो रहेगा लेकिन साथ ही साथ एक अच्छी लंबी शनि रेखा हाथ में मौजूद है। आप देख सकते हैं शनि रेखा बीच में आकर थोड़ा सा वीक पड़ रही है, लेकिन यह रेखा आगे चलकर कंप्लीट होती नजर आ रही है। यहाँ से शुरू होने वाली यह भाग्य रेखा आपको यहाँ तक बहुत अच्छी नजर आएगी। इस एरिया में थोड़ा सा गैप नजर आएगा, उसके बाद से यह रेखा फिर से आगे बढ़ती हुई, तो लगभग 36 यहाँ पर जो एज बनती है 36 की बनती है, जहां पर यह रेखा आपको थोड़ा सा ब्रेक लेती, विराम लेती नजर आएगी। उसके बाद लगभग 40 के आसपास की एज से इस रेखा में फिर से स्ट्रेंथ आ रही है। तो आप ये लगा सकते हैं कि 36 से 40 के बीच की जो एज रहेगी इसमें इन्हें अपने कंफर्ट जोन से निकलकर काम करना पड़ा, पड़ेगा। ज्यादा मेहनत इनकी लाइफ में तब होगी, लेकिन 40 की एज के बाद फिर से बहुत अच्छी तरक्की ये अपने जीवन में देख पाएंगे। अगर हम बात करें इनके गुरु पर्वत की तो आप देखेंगे बृहस्पति का एरिया यहाँ पर काफी अच्छा नजर आ रहा है। बृहस्पति माउंट यहाँ पर स्ट्रांग है और इस माउंट के ऊपर आपको एक तिरछी रेखा नजर आएगी जिसको हम Guru Valya कहते हैं। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का स्ट्रांग एक यहाँ पर लाइन आपको नजर आ रही होगी। यह जो रेखा है कुछ इस तरह से, अगर यह रेखा दोनों सिरों को टच करे तो यह एक कंप्लीट Guru Valya बन जाता है। अगर इस तरह से ये रेखा दोनों सिरों को टच कर जाए तो ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं और खास तौर पर 40 वर्ष की एज के बाद इनका स्पिरिचुअलिटी की तरफ ध्यान काफी अधिक बढ़ जाता है और 40 के बाद की एज में ऐसे व्यक्ति किसी न किसी संस्था को ज्वाइन कर लेते हैं, किसी धार्मिक संस्था को या किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को जो दूसरों की हेल्प करती हो। तो इस तरह की इनकी पर्सनैलिटी देखी जा सकती है जिनके हाथ पर हाथ पर यह कंप्लीट Guru Valya हो। यहाँ पर भी यह पूरी तरह से तो नहीं बनना, लेकिन इसके प्रभाव काफी रहेंगे। इस तरह का Guru Valya यहाँ पर बनता हुआ जो इन्हें स्पिरिचुअल माइंडेड बनाएगा और इस तरह का चिन्ह होने से नेटिव अपनी मिडिल एज से ही काफ़ी अच्छी पहचान और काफ़ी अच्छा मान सम्मान समाज में पाना शुरू कर देता है। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट की, तो आप यहाँ पर देखेंगे हार्ट लाइन काफ़ी अच्छे से कर्व में नजर आ रही है। एक विष्णु सिंबल इनकी हार्ट की लाइन के अंत पर बनता हुआ आपको नजर आएगा। यह जो रेखा है इसको हम हार्ट लाइन कहते हैं और यह रेखा कुछ इस तरह से विष्णु चिन्ह बनाती हुई और आगे थोड़ी सी एक ब्रेक के बाद एक्सटेंड होती हुई इस तरह की रेखा आप देख पाएंगे। यह जो चिन्ह होता है इसको विष्णु सिंबल कहा जाता है और जिन लोगों की हथेली पर इस तरह से बाइफोर्क हार्ट लाइन होती है ऐसे व्यक्ति काफी अच्छी तरक्की कर पाते हैं। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करता है तब जीवन में बड़ी दिक्कतों का सामना भी ऐसे नेटिव को करना पड़ सकता है। इस तरह की आपको एक हल्की ब्रांच यहाँ पर नजर आएगी। यह असल में गर्डल ऑफ वीनस की छोटी फॉर्मेशन है। अगर यह रेखाएं जैसे यहाँ से शुरू हो और इस तरह से दूसरे सिरे तक यह जुड़ जाए, ऐसे अर्ध चंद्रमा की आकृति बन जाए, तो इसको हम कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस कहते हैं। ऐसा अधूरा गर्डल ऑफ वीनस होने से नेटिव थोड़ा मूडी नेचर का हो सकता है, थोड़ी मूड स्विंग की दिक्कत का भी व्यक्ति को सामना करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, तो आप देखेंगे यहाँ पर माइंड लाइन थोड़ा सा नीचे की तरफ रुख लेती हुई नजर आएगी आपको। यह इनकी माइंड लाइन है, कुछ इस तरह से थोड़ा सा नीचे की तरफ चलती हुई, और यहाँ पर माइंड लाइन में एक आइलैंड बनता हुआ। इस तरह का नीचे की तरफ झुकाव होना माइंड लाइन का थोड़ा सा ओवर इमेजिनेशन व्यक्ति को देता है, थोड़ी कल्पनाशीलता अधिक रहती है और इस तरह का आइलैंड यहाँ पर बनना नेटिव को थोड़ा तनाव या स्ट्रेस दे सकता है। कुछ इस तरह की दिक्कतें मिडिल एज में स्ट्रेस जैसी प्रॉब्लम का सामना भी ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। लेकिन ओवरऑल माइंड लाइन की लंबाई अच्छी है, यह माइंड लाइन व्यक्ति को काफी प्रैक्टिकल पर्सनैलिटी बनाती है। अगर हम देखें इनकी लाइन ऑफ लाइफ को, तो यहाँ पर एक काफी अच्छी लंबाई में इनकी लाइफ लाइन नजर आ रही है। लाइफ लाइन के लास्ट में चलकर केतु माउंट के ऊपर आपको एक फिश की आकृति बनती नजर आएगी। यह जो चिन्ह है जिसको हम केतु पर्वत कहते हैं। यहाँ पर यह फिश जैसी आकृति बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होंगे। ऐसा चिन्ह बनने से ऐसे व्यक्ति लाइफ में कई बार फॉरेन ट्रैवल्स करते हैं, विदेश यात्राएं करने का मौका, अचानक धन लाभ और कई बार इंश्योरेंस से या इनहेरिटेंस से धन मिलने की संभावनाएं इस तरह का चिन्ह बढ़ाता है। अगर हम देखें इनके, इनकी लाइफ लाइन की लंबाई को, तो आप यहाँ पर देखेंगे लाइफ लाइन की जो लेंथ है लगभग इस तरह से इस एरिया तक पहुंचती हुई, और यह एक लंबी लाइफ लाइन के तौर पर देखा जा सकता है। जिस जिन लोगों की इतनी लंबी लाइफ लाइन होती है, ऐसे व्यक्ति 80 के अबव लाइफ को एंजॉय कर पाते हैं। लाइफ लाइन के साथ साथ अंदर की तरफ रेखाओं का होना काफ़ी अच्छा होता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव प्रॉपर्टी के मामले में लकी रहता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव की एनर्जी का लेवल भी काफ़ी स्ट्रांग रहता है। शुक्र पर्वत यानी वीनस माउंट को अगर देखा जाए तो यह एरिया आप देखेंगे काफ़ी उभरा हुआ है, जिस वजह से हर तरह की सुविधाएं और लग्जरीज ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में एंजॉय करता है। लेकिन साथ ही साथ इस माउंट के ऊपर इस तरह की हॉरिजॉन्टल लाइंस का होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से मैरिज में डिले होना या मैरिड लाइफ में दिक्कतों का सामना व्यक्ति को यह रेखाएं देती हैं। अगर हम चंद्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे चंद्र पर्वत का जो एरिया है बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है। यहाँ पर कुछ आड़ी रेखाएं इस तरह की, जिनकी वजह से थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत नेटिव को समय समय पर परेशानी दे सकती है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।